आज के इस वीडियो में हम लोग साइंस का प्रीवियस ईयर सेट करने वाले हैं, जिसमें हम लोग कुल थर्टी क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जिसमें दस केमिस्ट्री, दस बायोलॉजी और दस फिजिक्स क्वेश्चंस रहेंगे। और ये सभी प्रीवियस ईयर्स पूछे गए हैं। तो देखिए किस टाइप का क्वेश्चंस पूछा गया है। यही सब क्वेश्चंस मैं कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर आपके एग्जाम में थोड़ा सा भी लेंदी आता है उसे छोड़िए नहीं, बल्कि उसे समझ करके आंसर करने का कोशिश कीजिए, ठीक है। क्योंकि आप जानते हैं फिजिक्स में कुछ क्वेश्चंस ऐसे ही आते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट है, मनुष्य के शरीर में निष्क्रिय अंगों का समूह है। इसमें से जो ऑप्शन दिया है इसमें से कौन ऐसा अंग है जो निष्क्रिय है, यानी काम नहीं करते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नि, जो निमेशक पटल है, कृमि रूप पेरिसी जो परिसेकिका है, कर्ण पेशियाँ हैं, फिर कोक्सी अस्थि है, ये सभी जो है निष्क्रिय अंग है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर ये निष्क्रिय गैस क्या होता है, सॉरी निष्क्रिय अंग क्या होता है। तो देखिए, वैसे अंग जो हमारे पूर्वजों में कार्यरत थे लेकिन अब हमारे शरीर में उनका कोई कारण नहीं है, ऐसे अंग को ही हम लोग निष्क्रिय अंग कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। आगे पुनरुद्भवन मिलता है, किसमें मिलता है? कॉकरोच में, खरगोश में, मक्खी में या फिर प्लेनेरिया में, ठीक है। रीजनरेशन, इसका right answer option number D important है, ध्यान में रखिएगा। फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, तो प्लीज़ चेक आउट कीजिए कि अगर आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता तो क्या आप सही कर पाते। आगे है, समवृत्ति अंग या समरूप अंग किसे कहते हैं, यानी कि किस में होता है। देखिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, प्लीज़ इसे आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तितली के पंख और मच्छर के पंख, ये समवृत्ति अंग होते हैं, ठीक है। सॉरी यहाँ पे मच्छर नहीं होगा, यहाँ पे चमगादड़ के पंख और तितली, ये जो है इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और आगे है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ कि ये समरूप अंग क्या होता है। क्या समरूप अंग क्या होता है? ऐसे अंग जो समान कार्य के उपयोगिता हो जाने के कारण समान दिखाई देते हैं, परंतु मूल जो संरचना और भ्रूणीय परिवर्धन जो होता है वो अलग होते हैं, उसे ही हम लोग समरूप अंग या समवृत्ति अंग कहते हैं, ठीक है। यानी कि देख जो काम होता है फ्रेंड्स वो एक समान होता है, ठीक है। जो भी जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको ऑप्शन बताया, ऑप्शन नंबर ए के बारे में मैंने बताया कि इनका जो काम होता है वो जो है सेम होता है, लेकिन जब इसका निर्माण देखेंगे आप लोग, मूल संरचना देखेंगे तो ये जो है भिन्न भिन्न होता है, लेकिन काम जो इनका सेम होता है। जैसे चमगादड़ के पंख और तितली का पंख दोनों एक समान है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे कौन सी हार्मोनल बीमारी है?
इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि घेंगा। घेंगा जो है ये एक हार्मोनल बीमारी है। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो घेंगा रोग जो है हार्मोन की कमी से ही होता है, ठीक है। घेंगा रोग क्या होता है? हार्मोन की कमी से ही होता है। बात करें यहाँ पे थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाली थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी से ही घेंगा रोग होता है, ठीक है। और टीबी आपने नाम सुना होगा, टीबी अथवा क्षय रोग, उसमें जो टीका लगाया जाता है किसका लगाया जाता है? बीसीजी का, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे है डार्विनिज्म क्या है? इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्राकृतिक चयन। डार्विनिज्म क्या है? प्राकृतिक चयन है, ठीक है। यहाँ पे मैंने नोट भी डाल दिया है कि प्राकृतिक चयन का सिद्धांत क्या कहलाता है? डार्विनिज्म कहलाता है। और आपने एक पुस्तक का नाम सुना होगा, कौन सा? Origin of species by natural selection. ये पुस्तक किसने लिखी है? तो चार्ल्स डार्विन ने लिखी है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है फ्रेंड्स, ध्यान में रखिएगा। आपसे पूछा जाएगा ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखा है या फिर नेचुरल सिलेक्शन किसने लिखा है, तो आपको बताना है चार्ल्स डार्विन। देखिए फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा फैक्ट से भी कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इनफैक्ट मैं ये कहना चाहूँगा कि एक्स्ट्रा फैक्ट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। आगे, जब दो जीव साथ रहे तथा एक को लाभ हो तथा दूसरे को कोई लाभ ना हो तो ऐसा तो वह क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी सहभोजिता कहलाता है। क्या कहलाता है? सहभोजिता। चलिए मैं आपको ध्यान से कुछ बातें बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। जब दो जीव साथ रहे तथा एक को लाभ हो और दूसरे को कोई लाभ ना हो तो इसे हम लोग सहभोजिता कहते हैं। लेकिन अगर दो जीव ऐसे हो जिसमें से एक जीव को लाभ होता हो और दूसरे जीव को हानि होता हो, तब उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो उसे हम लोग परजीविता कहेंगे। क्या कहेंगे? परजीविता, ठीक है। और अंतिम में क्या है कि एक जीव दूसरे जीव को पूरी तरह से भक्षण करता हो, यानी कि उसको अपने अंदर समा लेता हो, खा लेता हो, पी लेता हो, तब इसे हम लोग क्या कहते हैं? परभक्षण कहते हैं। जैसे गिद्ध, ठीक है, ये जो है ये पूरी तरह से भक्षण कर लेते हैं। आगे है कि भूमि अपरदन की रोकथाम संभव है, किससे संभव है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए, पुनः वन रोपण करके ही हम लोग भूमि अपरदन को रोक सकते हैं। आगे डार्विन का सिद्धांत था, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्राकृतिक चयनवाद। अभी जस्ट आपने ऊपर में देखा था चार्ल्स डार्विन के बारे में। आगे है, आगे है आर्कियोप्टेरिक्स किनका संयोजक था? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी सरीसृपों और पक्षियों का ही संयोजक था, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। अगर आपके एग्जाम में ऐसा आता तो क्या आप सही कर पाते? आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दिया करें। आगे, सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण की क्रिया से क्या उत्पन्न होता है?
इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ओजोन जो है, ओजोन का क्या होता है सूत्र? ओ थ्री होता है, ध्यान में रखिएगा। आगे है, ईंधन के जलते समय उनमें जो कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद होते हैं वे क्या हो जाते हैं? इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प में बदल जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। आगे, वातावरण में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली गैस कौन सी है? गैस। इसका right answer option number C nitrogen. मैंने आपको बताया था लगभग 78% जो है ऑक्सीजन, सॉरी नाइट्रोजन पाया जाता है, 21% जो है ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए, ध्यान रखेगा। आगे, नाइट्रोजन का सबसे प्रमुख व्यापारिक उपयोग जो है किसमें होता है? अमोनिया में हो, के उत्पादन में होता है। और बात करें विद्युत बल्बों में तथा उच्च ताप मापने वाली तापमापी में भरने वाली गैस कौन सी है? तो नाइट्रोजन गैस ही है, ठीक है। और आपने देखा होगा कि जो कृत्रिम गर्भाधान होता है उनके लिए बैल के वीर्य को जो है किसमें रखा जाता है? तो नाइट जो द्रव होता है वो नाइट्रोजन में ही रखा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे, लोहे के पाइपों को संक्षारण से बचाने के लिए उसके ऊपर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गैल्वेनाइजेशन, ठीक है। देखिए, लोहे के पाइपों को संक्षारण से बचाने के लिए उसके ऊपर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, इस प्रक्रिया को हम लोग गैल्वेनीकरण अथवा जस्तीकरण कहते हैं। नेक्स्ट है, पशुओं के हड्डियों तथा दांतों में मुख्य रासायनिक पदार्थ होते हैं। इसका right answer option number C calcium phosphate होते हैं, ठीक है। आगे, रासायनिक रूप में जो शुष्क हिम होते हैं वो क्या होते हैं? वो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं, रासायनिक रूप से शुष्क हिम। आगे है, शुष्क जो बर्फ होते हैं फ्रेंड्स, इनका प्रयोग जो है रेफ्रिजरेशन में किया जाता है। किसमें? रेफ्रिजरेशन में। आगे, सामान्य वायु के नमूने में उपस्थित नहीं होने वाली गैस कौन सी है? जो सामान्य वायु होते हैं उसमें कौन सी गैस उपस्थित नहीं होती है? तो chlorine, option number B right होने वाला है। आगे, उत्प्रेरक वो पदार्थ है जो क्या कर देता है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया की चाल को बदल देता है। इसका क्या मतलब हुआ? उत्प्रेरक क्या होता है फ्रेंड? जैसे कोई भी रिएक्शन आपको कराना हो तो आप जिसके भी उपस्थिति में आप रिएक्शन कराते हैं तो वो उसको हम लोग उत्प्रेरक करते हैं। उत्प्रेरक का काम यह होता है, चाहे वो तो रिएक्शन जल्दी फास्ट करवा देगा या फिर वो स्लो करवा देगा, ठीक है, इसलिए उसको यूज में लाते हैं हम लोग उत्प्रेरक को, ठीक है। आगे है, कार्बन की न्यूनतम मात्रा होती है किसमें? तो यहाँ पे लोहे की बात की गई है तो पिटवा लोहा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि पिटवा लोहा सबसे अच्छी क्वालिटी का लोहा होता है और सबसे बेकार वो होता है ढलवा लोहा, ठीक है। आगे है, जो कोयले की खानों में कार्बनिक तत्व के सड़ने से बनने वाले मार्स गैस कौन से होते हैं? तो सीधा आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मीथेन गैस, क्योंकि मीथेन गैस जो कि हम लोग सी एच फोर बोलते हैं मीथेन को, यही होता है मार्स गैस, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे, बैटरियों के इस्तेमाल में होने वाले अम्ल कौन सा है?
इसका right answer option number C, sulphuric अम्ल, ये बैटरियों में इस्तेमाल होने वाले अम्ल है। आगे एसिटिक अम्ल जो है ये किसमें पाया जाता है? सिरका में पाया जाता है एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट, किसी झील में एक पत्थर फेंकने पर जैसे जैसे वह जल में नीचे डूबता जाता है उस पर उत्प्लावन बल क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number option number D, यानी कि एक समान रहता है, ना वो बढ़ता है ना घटता है। ठीक है, किसी झील में एक पत्थर फेंकने पर जैसे जैसे वह जल में नीचे डूबता जाता है इस पर उत्प्लावन बल एक समान रहता है। नेक्स्ट, पारे की दो बूंदों के संपर्क में लाने पर वे मिलकर एक बड़ी बूंद बनती है, बनाती है या बनती है, इसका क्या कारण है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि न्यूनतम पृष्ठीय क्षेत्रफल बनाए रखना चाहती है। ठीक है, यही इसका कारण होता है। आगे, कांच की स्वच्छ प्लेट पर जल डालने पर वह पतली परत के रूप में फैल जाता है, जबकि पारा डालने पर बूंद के रूप में बना रहता है। इस कारण यानी कि इसका कारण क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, कांच के साथ पारे का आसंजन की अपेक्षा जल का संजन संसंजन अधिक होता है, यही कारण है। ठीक है, आगे क्रिकेट की घूमती गेंद का वायु में इधर उधर उछाल निम्नलिखित आधार के अनुसार स्पष्ट किया जा सकता है। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी, बार्नौली प्रमेय के द्वारा ही इन्हें हम लोग स्पष्ट कर सकते हैं। आगे रेलवे प्लेटफॉर्म के किनारे पर खड़े युवक के सामने तेज गति से रेलगाड़ी के गुजरने पर युवक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो वह जो है गाड़ी की ओर जो है गिर पड़ेगा। ठीक है, गिर पड़ता है, यही जो है अनुभव होगा। आगे भूमि से टकराकर फुटबॉल ऊपर उछलती है, क्यों उछलती है? क्योंकि ऐसा उसके अपने प्रत्यास्थ गुण के कारण होता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। आगे वृत्ताकार धातु की प्लेट को जिसके केंद्र में एक वृत्ताकार छेद हो, गर्म करने से छेद का व्यास क्या होगा? तो बढ़ जाएगा। ठीक है, जो छेद का व्यास है फ्रेंड्स वो जो है बढ़ जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे कांच के फ्लास्क में भरे द्रव के द्रव्यमान को गर्म करने पर क्या होता है? इसका right answer option number D, flask में द्रव का तल पहले से कुछ गिरेगा तत्पश्चात बढ़ना प्रारंभ होगा। ठीक है, फ्लास्क में द्रव का तल पहले कुछ गिरेगा लेकिन फिर जो है बढ़ना प्रारंभ कर देगा। आगे है, एक जल भरे बीकर में बर्फ का एक टुकड़ा तैर रहा है, बर्फ के पिघलने पर बीकर में जल का तल क्या होगा? तो पूर्ववत बना रहेगा, यही होगा ऑप्शन नंबर सी राइट। आज के सेट का ये अंतिम क्वेश्चन, किसी झील की बर्फ जमी सतह पर का तापमान 15 डिग्री सेल्सियस हो तो इसके ठीक नीचे झील में जल का क्या होगा?
तो ये जीरो डिग्री सेल्सियस होगा, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए इस तरह से मैंने आपको इस सेट का क्वेश्चन कुल थर्टी क्वेश्चन करा दिया। उम्मीद है ये सेट जो है आपके लिए बहुत ही हार्ड साबित हुआ होगा, ठीक है। लेकिन यकीन कीजिए ये सभी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसी तरह के आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस आएंगे, इसलिए प्रैक्टिस करने की आदत आप लोग डाल लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।